किराना बिजनेस की मुश्किलें और उनके समाधान किसी भी बिजनेस को शुरू करना बहुत आसान है लेकिन इसको प्रॉफिट के साथ चालू रखपाना बहुत मुश्किल है किराना बिजनेस का काम पूरी तरह से मानेजमेंट पर निर्भर करता है जिसका जितना अच्छा management होगा, उसका उतना ही अच्छा business होगा किराना store, general store, mini mart और super market बड़ी तेजी से खुल रहे हैं और बंद भी उतनी ही तेजी से हो रहे हैं आज हम आपको किराना व्यापारियों के सामने आने वाली मुश्किले और उनके समाधान के बारे में बताएंगे तो वीडियो में अंतक बने रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें किराना बिजनस को आसान मान कर हर कोई शुरू कर देता है इससे जिस जगा चार ही किराना store खुलने काफी हैं वहाँ पर 10-12 दुकाने खुल जाती हैं तो उस एरिया में किराना बिजनस मान में कॉम्पोटीशन चुरू हो जाता है कस्टमर को अपने पास बुलाने के लिए होड मच जाती है इससे किराना प्यापारी को बहुत मुश्किलें चेलनी पड़ती हैं इसके लिए आप अपने कस्टमर पर ध्यान दे और उसे सेटिस्फाइ करें अगर कोई ओफर या स्कीम या सेल लगाकर आपके कस्टमर को तोड़ना चाहे तो आपको भी अपने कस्टमर के लिए कुछ ऐसी स्कीम्स निकाल ली होगी जिससे ग्राहक आपकी दुकान चोड़ कर ना जाए ग्राहकों का टूटना बढ़ते कॉम्पटीशन के कारण नए नए व्यापारी ग्राहकों को अपनी और खीचने के लिए तरह तरह की स्कीम्स या ओफर्स चलाते हैं इससे ग्राहक महाचला जाता है जहां पर उसे सबसे ज्यादा फाइदा होता है इस मुश्किल का उपाई ये है कि आपको अपने ग्राहकों का विश्वास जीतना होगा अपने पुराने ग्राहकों को हर तरह से सेटिसफाई करें उन्हें समय समय पर चोटा मोटा गिफ्ट उफर करें ये गिफ्ट आपके दुकान के आइटम से अलग हो द्याज की समस्या अगर कोई बिस्नेसमैन लोन लेकर बिस्नेस शुरू करता है उसे हर महीने इंट्रेस्ट चुकाना होता है अगर प्रॉफिट इतना नहीं हो पाता कि इंट्रेस्ट चुकाया जा सके तो बिस्नेस सिमटने लगता है अगर आप लोन लेकर बिस्नेस शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहले बिस्नेस प्लान बनाए और ये तैय करेंगी लोन का इंट्रेस्ट और लोन किस तरह से चुकाया जाएगा आप अपने ग्राहकों की डिमांड को देखते हुए दुकान खोलने या बंद करने का समय थोड़ा सा बढ़ा दे हो सकी तो कोई साइट बिस्नेस कर लें जिससे नए नए कस्टमर आपके पास आएं इससे आपकी इंकम भी बढ़ेगी कस्टमर डीलिंग किराना बिस्नेस के लिए सबसे जरूरी होती है बिस्नेस में ग्राहक से अच्छा बताब ना करने के कारण ग्राहक तूट जाता है इससे बचने के लिए ग्राहक के साथ अपने व्यभार को अच्छा बनाए रखें थोड़ा बहुत नुक्सान सह कर ग्राहक को सेटिस्फाइ करें क्योंकि ग्राहक रहेगा तो नुक्सान की भरपाई भी हो जाएगी उधारी और पैसा तूटने का खत्रा किरारा बिजनस में आपको बिजनस बढ़ाने के लिए उधार पर माल देना पड़ता है उधार लेने वालों में कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनकी आदत ही उधार लेकर वापस ना करने की होती है इस तरह के ग्राहक से दुकानदार की टेंशन बढ़ती रहती है इसके समाधान के लिए OKCredit अपनाए यह बहुत ही सरल और आसान अप है जो Google Play Store पर विलकुल फ्री है इसके जरीए आप आसानी से अपना उधार पापस पा सकते हैं वो भी बिना किसी जनजट के OKCredit के जरीए आप ग्राहक को पेमिंट रिमाइंटर भी भेज सकते हैं और वो आपको ऑल्लाइन पैसे भी ट्रांस्वर कर सकता है तो आज ही डाउनलोड करें OKCredit अप और उधारी के जनजट से बचे आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और बिजनस टिप्स के लिए हावें कॉमेंट करके जरूर बताए OKCredit, बिजनस ओके है